Hello friends, welcome to my YouTube channel AIS education. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Indira Gandhi national open university के 2024 जनवरी एकेडमिक सेशन के जो एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं उसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आप कैसे फिलअप कर सकते हैं अपने मोबाइल से। आज की इस वीडियो में step by step complete process आपको बताने वाले हैं। तो आज की वीडियो स्टार्ट करो उससे पहले जो भी हमारा चैनल AIS EDUCATIONS पहली बार देख रहे हैं जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर प्रेस करें ताकि ignou के लेटेस्ट अपडेट की वीडियो आपको मिल सके। तो अभी आज की इस वीडियो की स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन पर किसी भी ब्राउजर पे आना जो आप यूज करते हैं, और ignou कहती है कि आप गूगल क्रोम का प्रयोग करेंगे तो वो बेस्ट ब्राउजर रहता है आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने के लिए। तो अभी आप देख सकते हैं, सबसे पहले आपको अपनी गूगल पे या ब्राउजर पे टाइप करना है W W W dot IGNOU univers IGNOU dot A C dot in. तो ये आपको टाइप करना है। इतना टाइप करेंगे उसके बाद क्लिक कर देंगे तो ignou की ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगी। तो वेबसाइट ओपन होते ही आप देखेंगे कि इसमें आपको आना है, जो तीन हॉरिजेंटल लाइंस हैं पैरेलल, यहाँ पर वाइट कलर की आप दिख रही होंगी, वन टू और थ्री। तो यहाँ पे आना है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको रजिस्टर ऑनलाइन का एक ऑप्शन दिखेगा। रजिस्टर ऑनलाइन ऑप्शन पे आएंगे, उसके बाद आपको fresh admission distance, fresh admission online, ये दो लिंक मिलते हैं। तो ignou के ओडीएल और ऑनलाइन मोड में एक माइनर अंतर आपको बता देता हूँ, बाकी डिटेल्ड वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, क्या डिफरेंस है उसके बारे में अलग से अपडेट करेंगे। तो डिस्टेंस मोड के एग्जामिनेशन आप पेन एंड पेपर मोड में ही दे सकते हैं। स्टडी सेंटर पर आपको असाइनमेंट जमा करने होते हैं मैनुअल मोड में, जबकि ऑनलाइन मोड के एग्जामिनेशन कंप्यूटर आपके सीबीटी होता है का ऑप्शन होता है कि आप कंप्यूटर पे भी दे सकते हैं और चाहे तो ऑफलाइन भी दे सकते हैं। असाइनमेंट्स आपके ऑनलाइन मोड पे ही जमा होते हैं, बना करके अपलोड करने होते हैं। तो कुछ माइनर अंतर हैं, तो उसके बारे में डिटेल वीडियो आपको अलग से मिलेगी। तो पहले आप चूज कर लें कि आपको डिस्टेंस मोड में कोर्स करना है या ऑनलाइन मोड में, अगर दोनों में आपका अवेलेबल है तो। वैसे बहुत ज़्यादा कोर्सेज डिस्टेंस में अवेलेबल है और ऑनलाइन मोड में उसके कंपैरिजन में कम कोर्सेज अवेलेबल है। तो दोनों में एडमिशन का प्रोसेस जो है वो लगभग सेम है, कोई ज़्यादा बड़ा अंतर नहीं है। तो कैसे एडमिशन प्रोसीड करना है इसके बारे में बात करेंगे। तो पहले आप यहाँ पर अपना मोड का चुनाव कर लें, उसके बाद जो मैं स्टेप्स बता रहा हूँ वो फॉलो करें। आप चाहे ऑनलाइन मोड कर रहे हो चाहे डिस्टेंस, लेकिन स्टेप्स आपके इसके बाद के लगभग कॉमन रहेंगे। तो अभी एग्जाम्पल के तौर पे एक ले लेते हैं। तो एग्जाम्पल के तौर पे डिस्टेंस पे आप डिस्टेंस से करना है तो डिस्टेंस पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद देखेंगे कि आपका यहाँ एप्लीकेशन फॉर्म आ जाता है। तो ignou की लास्ट डेट जो भी होती है वो बाद में एक्सटेंड भी होती रहती है, तो अकॉर्डिंगली आप देख सकते हैं। तो instructions to fill application form online, instructions को ध्यान से पढ़ लें, कॉमन प्रोस्पेक्टस भी दिया जाता है उसको भी पढ़ लें।
तो सबसे पहले आपको लिखा है कि आपको एडमिशन करने के लिए आपके पास अपनी खुद की ईमेल आईडी, अपना मोबाइल नंबर होना चाहिए, ताकि आपको बाद में कोई मैसेज या मेल आता है तो आप खुद देख सकें और रिप्लाई कर सकें। जो भी आप यूज़र नेम चूज करेंगे वो मस्ट भी होना चाहिए आठ से सोलह करेक्टर का मिनिमम, और पासवर्ड करेंगे वो भी आठ से सोलह करेक्टर का होना चाहिए, और अल्फा न्यूमेरिक पासवर्ड आपका होना ज़रूरी है। उसके बाद नेक्स्ट जो आप इसमें एडमिशन करते वक्त अपनी फोटोग्राफ जो लगाएंगे स्कैन करके लेस देन हंड्रेड के बी, साइन भी आपका लेस देन हंड्रेड के बी, आपकी रिलेवेंट एजुकेशन क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट भी और जो भी आपकी कैटेगरी के सर्टिफिकेट एटसेट्रा है दो सौ के बी से कम होनी चाहिए। और इसके अलावा फीस पेमेंट करने के लिए debit card, credit card, net banking ये सब ऑप्शंस होते हैं। और आप अपनी डॉक्यूमेंट्स जो स्कैन करेंगे वो आप ओरिजिनल्स से स्कैन करें, ऐसा लिखा गया है। तो अभी डिटेल्स में डिटेल आपके सामने है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर आना है और कंप्लीट आप देखेंगे यहाँ पर इसके ऊपर जस्ट न्यू रजिस्ट्रेशन आपको मिलेगा। जनवरी admission cycle, click here for new registration, blue colour में इंस्ट्रक्शन पढ़ने के बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपका ओपन होगा। यहाँ पर आप अपना यूज़र नेम सेलेक्ट कर लें। तो जो भी आप अपना यूज़र नेम रखना चाहते हैं, तो एग्जाम्पल के तौर पे आप जो भी यूज़र नेम रखें, जैसे मैं इसमें A B C at the rate one two three four और फाइव रख देता हूँ। User name at the rate नहीं लगाना है, इसमें स्पेशल कैरेक्टर नहीं होता यूज़र नेम में। तो A B C one two three four five ये यूज़र नेम मैंने इसमें रखा है, तो ये यूज़र नेम हो गया। उसके बाद अप्लीकेंट नेम, आप जो भी अप्लीकेंट नेम है मैं एग्जांपल के तौर पे फिलअप करके दिखा रहा हूँ, इसलिए इसमें कुछ भी मैं डाल दे रहा हूँ। अप्लीकेंट ईमेल आईडी, तो ईमेल आईडी एटसेट्रा आप ज़रूर अपनी करेक्ट लिखें, तो ईमेल आईडी लिख दी। उसके बाद अप्लीकेंट ईमेल एड्रेस को दोबारा से टाइप करना है, तो यहाँ पर दोबारा से ईमेल आईडी टाइप कर रहा हूँ। ईमेल आईडी लिखने के बाद आप देखेंगे कि ईमेल आईडी आपकी हो गई। यहाँ पर करेक्ट ईमेल आईडी यहाँ पे एंटर करें। बहुत से स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि ऑटो टाइप पे क्लिक करते हैं, वो हो जाता है, यहाँ पर इसके बाद एक स्पेस छूट जाता है तो ईमेल इनवैलिड दिखाता है। इस तरह की मिस्टेक ना करें और अन्यथा आप परेशान होंगे। और पासवर्ड में आपको जो भी मिनिमम सिक्स करेक्टर का पासवर्ड लिखा है वो चूज कर लेना है। तो पासवर्ड आपके सामने पासवर्ड एंटर में कर रहा हूँ अभी। और यूज़र नेम ग्रीन में आ जाता है तो यूज़र नेम अवेलेबल है। इसके बाद मोबाइल नंबर आता है, तो मोबाइल नंबर का ऑप्शन आप यहाँ पे मोबाइल नंबर एंटर करें, फिर से री एंटर मोबाइल नंबर पे क्लिक करें और मोबाइल नंबर एंटर करें। उसके बाद आता है कैप्चा। कैप्चा अगर आपको समझ नहीं आ रहा है तो आप कैप्चा पे क्लिक करेंगे तो फिर से इमेज चेंज हो जाएगी। तो आपको जस्ट इसी के ऊपर चेंज करना है। तो अभी कैप्चा समझ आ रहा है तो कैप्चा भी एंटर करना है।
उसके बाद रजिस्टर पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे रजिस्टर पे क्लिक करेंगे तो आपका registration account is created successfully, please log in and apply for program. तो अब आपको बस लॉगिन करके अप्लाई करना है। अब स्टूडेंट्स को लॉगिन लिंक नहीं मिलता तो लॉगिन लिंक आपका बॉटम में यहाँ पर रहता है। एडमिशन की लास्ट डेट आपकी ignou डिसाइड करते हैं, समय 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 पर नोटिफिकेशन आते हैं। तो अभी आपको यहाँ पे जो रजिस्टर्ड यूजर नेम और पासवर्ड जो आपने चूज किया था वो एंटर करना है। लॉगिन लिंक पे इसी में बॉटम में है। तो यूजर नेम आपने जो रखा था आपके सामने मैंने रखा था A B C one two three four five, और जो भी पासवर्ड होता है पासवर्ड एंटर करें। और उसके बाद कैप्चा फिर से एंटर करना है। कैप्चा आपको जब भी एडमिशन के लिए लॉगिन करेंगे तो कैप्चा तो एंटर करना ही पड़ेगा, ठीक उसी तरह जिस तरह आप अपनी यूज़र नेम और पासवर्ड करते हैं। उसके बाद लॉगिन पे यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ लॉगिन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो वेरिफिकेशन कोड इनकरेक्ट दिखाया है तो कैप्चा फिर से एंटर करना है। कैप्चा गलत दिखा रहा है तो करेक्ट कैप्चा जब भी आपको समझ में आए उतनी बार क्लिक कर लें, और जब करेक्ट कैप्चा आपको मिलता है, जब आप समझ रहे हैं तो आप उसको एंटर कर दें। जैसे यहाँ पर अभी मैं कैप्चा एंटर कर रहा हूँ, अभी आपका लॉगिन सक्सेसफुल हो गया है यहाँ पर। तो लॉगिन होने के बाद भी आपके पास वही इंस्ट्रक्शंस हैं तो उनको ज़रूर पढ़ लें। और यहाँ पे आप अंडरटेकिंग दे रहे हैं कि मैंने जो भी इंस्ट्रक्शन थी उनको पढ़ ली हैं। यहाँ पर ब्लू टिक करना है, इस बॉक्स को क्लिक करना है, ये टिक आ जाएगा। उसके बाद सबमिट पे क्लिक करना है ग्रीन कलर के। उसके बाद आपका एट स्टेप का एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाता है। तो यहाँ भी आप अपना खुद का नाम, मदर नेम, जो भी आपका, जैसे अभी मैं एग्जांपल के तौर पे कुछ भी डाल दे रहा हूँ, गार्जियन में कुछ भी, जो भी आपका correct father name mother name जो चूज करते हैं वो आप डाल दें। उसके बाद अपनी करेक्ट डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे चूज करें, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो आप चूज कर सकते हैं। तो इस तरह आप जो भी अपनी डेट ऑफ बर्थ चूज करेंगे। उसके बाद आपकी कैटेगरी क्या है, अभी आपको यहाँ पर अनरिजर्व कैंडिडेट हैं तो अनरिजर्व पे क्लिक करें। एस सी एस टी है, आपके पास सर्टिफिकेट होनी ज़रूरी है। अगर आप इन चार कैटेगरी में से कोई भी चूज करते हैं तो आपके पास उसकी पर्टिकुलर सर्टिफिकेट होनी चाहिए। एस सी और एस टी के कुछ कोर्सेज के लिए फीस एग्जाम्पशन है, जैसे कि B A G, B S C G, B com G, उसके लिए एग्जाम्पशन लेना चाहते हैं तो आप एस सी टिक करके कैसे लेना है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप बी ए जी में एडमिशन कर रहे हैं और एस सी पे टिक करते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आ जाएगा, आपकी कैटेगरी है तो do you wish to avail fees waiver concession available to S C S T students. तो यहाँ पे पहले से ऑटोमेटिक नो होता है, उसको आपको यस करना पड़ेगा। जैसे ही आप यहाँ पर यस करेंगे उसके बाद आपकी एनुअल इनकम जो है आपके फैमिली मेम्बर्स की मिलाकर के ढाई लाख पर ईयर से कम होनी चाहिए, ये अंडरटेकिंग आप देते हैं। और जो भी आपकी इनकम है वो सिलेक्ट करिए। Less than 2.5 lakh per annum है तो आप ले सकते हैं, अन्यथा नहीं ले सकते। तो इसकी आपको सर्टिफिकेट भी इनकम की अपलोड करनी पड़ेगी। तो ये फीस कैसे वेवर लेना है फीस का, उसके लिए ऑप्शन है। तो अगर आपकी कैटेगरी नो है तो यहाँ पे जो भी आपकी कैटेगरी है, करेक्ट कैटेगरी या अनरिजर्व जो भी है सिलेक्ट करिए। तो उसके बाद आपका नेक्स्ट ऑप्शन आता है कि जेंडर है, तो जो भी आपका मेल फीमेल या जो भी ऑप्शन है वो आप करेक्ट चूज कर सकते हैं। उसके बाद अपना करेक्ट एड्रेस आप अर्बन रूरल जो भी है, माइनॉरिटी नो, अगर यस है तो यस करिए। जो भी आपका रिलीजन है, मैरिड अनमेरिड स्टेटस है करेक्ट, जो भी मैरिड है मैरिड, सिंगल है सिंगल, और सोशल स्टेटस अप्लीकेबल है तो टिक करिए, अन्यथा नो कर दीजिए। उसके बाद आप पर्सन विद डिसेबिलिटी, जो भी स्टार मार्क्ड फिल हैं वो मैंडेटरी हैं, अन्यथा आप नेक्स्ट स्टेप पे नहीं जा पाएंगे। इसलिए जो भी आप फील्ड इसमें दिख रहे हैं ज़रूर भी फिलअप कर दें। तो जो भी आपका स्टेटस है एम्प्लॉयड अनएम्प्लॉयड चूज करें। उसके बाद आप सबमिट पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट स्टेप पे रीडायरेक्ट एक बार आपको दिखाई जाएगी सभी डिटेल्स जो आपने फिल की है, और नेक्स्ट स्टेप पे रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। नेक्स्ट पे आएंगे तो यहाँ पे आपका आता है प्रोग्राम टाइप, कौन सा कोर्स आपको चूज करना है। अब ignou में बैचलर के यानी कि बैचलर डिग्री कोर्सेज बहुत ज़्यादा हैं, B A G, B S C G, B com G, B A honours degree, B T S, B C A, बहुत कोर्सेज हैं जो भी आप चाहें। सर्टिफिकेट कोर्स सिक्स मंथ ड्यूरेशन के हैं, डिप्लोमा है वन ईयर के, और मास्टर डिग्री कोर्स है दो साल के, post graduate diploma one year duration के। तो जिस भी टाइप का आपको चूज करना है वो चूज कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको अभी कोई भी दिखा रहा हूँ। पहले आप जैसे program type, mode of study, इसमें एक ही ऑप्शन आता है ओडीएल, ऑनलाइन वाला करोगे तो उसमें एक ऑप्शन आएगा ऑनलाइन। तो बैचलर के ये भी कोर्सेज जो भी है वो सभी अवेलेबल आपके सामने यहाँ पर है। तो इनमें से जो भी आपको करना है, जिनको नॉर्मल बीए करना है तो वो bachelor of arts general choose कर सकते हैं, अन्यथा जितने भी कोर्स आपके सामने डिस्प्लेड हैं इसमें अन्य बहुत से कोर्स जल्दी ही ऐड भी किए जाएंगे। तो इसमें कोर्स ऐड ऑन हो जाएंगे, उसके बाद आप अन्य भी एडमिशन कर सकते हैं, लेकिन जो कोर्सेज अभी आपके सामने दिख रहे हैं इनका एडमिशन अभी आप ले सकते हैं। बाकी कोर्सेज धीरे धीरे ऐड ऑन इसमें कर दिए जाएंगे। तो एग्जाम्पल के तौर पे जो भी आपको चूज करना है वो कोर्स आप चूज कर सकते हैं। तो बैचलर मास्टर जो भी कोर्स आपको फिलअप करना है वहीं चूज करिए। चूज करने के बाद उसका आपका फर्दर डिटेल्स देख पाएंगे। तो अभी आप जो भी कर रहे हैं, इकोनॉमिक्स जैसे एग्जाम्पल के तौर पे ले लिया मैंने। तो रीजन फॉर एडमिशन, जब आपका जो भी नियर बाई रीजन है वो आप यहाँ पे चूज करें। यहाँ पे रीजनल सेंटर्स की लिस्ट है, तो जो भी आपका नियर बाई रीजनल सेंटर है वो आप चूज करें। उसके बाद आप स्टडी सेंटर यहाँ पे देख सकते हैं, जो भी आपके नियर बाई है वो आप चूज करें। उसके बाद किस मीडियम में आप कोर्स करना चाहते हैं वो मीडियम चूज करें। और आप किसी कोर्स के पहले से स्टूडेंट हैं ignou में, अगर यस तो हाँ करें, अन्यथा नो करें। यस करते हैं तो आपको इनरोलमेंट नंबर एटसेट्रा उसकी डिटेल्स प्रोवाइड करनी पड़ेगी। फिर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको आता है रिलीवेंट क्वालिफिकेशन। एग्जाम्पल के तौर पे आप मास्टर डिग्री कोर्स में एडमिशन ले रहे हैं तो बीए की डिग्री या बैचलर डिग्री आपके पास होना जरूरी है। तो ग्रेजुएशन और इक्विवेलेंट जो भी मेन सब्जेक्ट उसमें है आपकी मार्कशीट के अनुसार वो आप यहाँ पे चूज करें। उसके बाद आप यहाँ पे आएंगे ईयर ऑफ पासिंग, कब आपने ग्रेजुएशन पास की, कितने कौन सा आपका डिवीजन आया, कितने परसेंट आपके मार्क्स आए, बोर्ड आपका क्या था, तो लिस्ट में है तो ठीक है, अन्यथा आप नोट लिस्टेड इन लिस्ट कर दें और बोर्ड का नाम यहाँ पे लिख दें। ignou से ही आपने किया है तो ignou लिख दें। ignou से बोर्ड या यूनिवर्सिटी आप कुछ भी मतलब जो भी आपका एज अप्लीकेबल हो वो यहाँ पे लिखें। और यहाँ पे आपको रोल नंबर प्रोवाइड करना है, तो ये सब ज़रूरी है। तो जो भी आपका रोल नंबर रहा है वो आप प्रोवाइड करें और इसके बाद सबमिट पे क्लिक कर दें। तो इस तरह स्टेप थ्री आपका कंप्लीट हुआ। अब आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, स्टेप फोर पे आ जाएंगे। तो स्टेप फोर में आपके जो भी एम ए इकोनॉमिक्स के कोर्सेज है वो लिस्ट आपके सामने आती है। फिर आप यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे सबमिट पे क्लिक करेंगे और फिर आपके पास नेक्स्ट का ऑप्शन आता है। कोई ऑप्शन चूज करने का होता है तो वहाँ पे डिस्प्ले होता है, स्क्रॉल डाउन मेन्यू से आप चूज कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपना कंप्लीट पोस्टल एड्रेस चूज करेंगे जो कॉरेस्पॉन्डेंस का है, तो जो भी आपका एड्रेस है वो यहाँ पे चूज करेंगे। जो भी करेक्ट सिटी है, जो भी करेक्ट पिन कोड है, या पोस्ट ऑफिस नेम आपको एंटर करना है, या फिर स्क्रॉल आप करेक्ट पिन कोड डालेंगे तो स्क्रॉल डाउन मेन्यू में आपका आ जाएगा। तो जो भी आपका करेक्ट डाटा है वो यहाँ एंटर करना होगा आपको। अभी जैसे कि पिन कोड गलत होने की वजह से नहीं ले रहा है, तो इसलिए अभी आपको मैं करेक्ट पिन कोड एंटर करके दिखाता हूँ। पिन कोड से आपका करेक्ट आ गया, तो जो भी आपका है वो आप क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, सबमिट हो जाएगा। तो अब आता है यहाँ पे सिक्स स्टेप आपकी डॉक्यूमेंट्स अपडेशन। तो यहाँ पर आप सबसे पहले अपनी फोटो सौ के बी से कम में, सिग्नेचर सौ के बी से कम में, मैट्रिक की मार्कशीट या सर्टिफिकेट सौ के बी से कम में, ग्रेजुएशन का बेस पे अगर आप एडमिशन कर रहे हैं मास्टर्स में तो ग्रेजुएशन का अपडेट करने का मांगेगा। अगर आप ग्रेजुएशन में एडमिशन कर रहे हैं तो आपका ट्वेल्थ क्लास तक का मांगेगा। तो जो भी आपकी रिलेवेंट एजुकेशन क्वालिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स है सभी यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल है, डिग्री प्रोविजनल जो भी आप अदर वन टू में जाके, अगर आप फीस एग्जाम्पशन ले रहे हैं तो इनकम सर्टिफिकेट, कैटेगरी एटसेट्रा सब अपडेट करनी है। उसके बाद सेवन में प्रीव्यू आएगा और एट में पेमेंट। तो इस तरह इजीली आप लोग प्रोसीड कर सकते हैं। तो सभी स्टेप्स आपको कंप्लीट करने हैं, तभी आप एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। तो सभी चीज़ें रिक्वायर्ड हैं, आपको मैंडेटरी फिल करनी है। तो ये स्टेप्स थे, डायरेक्ट लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। आपको एडमिशन में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपका रिप्लाई जरूर करेंगे। आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं ignou के नए अपडेट के साथ।